हेलो विद्यार्थियों, आज हम पढ़ने वाले क्लास एट विज्ञान सब्जेक्ट का अध्याय नंबर छः, जंतुओं में जनन। देखो, आपने पाचन, परिसंचरण, श्वसन प्रक्रम के बारे में पिछली कक्षा में पढ़ा था। क्या आपको इनके विषय में याद है? ये प्रक्रम प्रत्येक जीव की उत्तरजीविता के लिए आवश्यक होता है। आप पौधों में जनन के प्रक्रम के विषय में भी पढ़ चुके हैं और जनन जा, जनन जाति स्पीशीज की निरंतरता बनाए रखने के लिए आवश्यक है। कल्पना कीजिए यदि जीव प्रजनन नहीं करते तो क्या होता। आप इस बात को मानेंगे कि जीवों में जनन का विशेष महत्व है, क्योंकि यह एक जैसे जीवों में पीढ़ी दर पीढ़ी निरंतरता बनाए रखना सुनिश्चित करता है। आप पिछली कक्षाओं में पौधे में जनन के विषय में पढ़ चुके हैं। इस अध्याय में हम जंतुओं के किस जंतु किस प्रकार जनन करते हैं पढ़ने वाले हैं। अब देखो, जनन की विधियाँ कौन कौन सी है। क्या आपने विभिन्न जंतुओं के बच्चों को देखा है? कुछ जंतुओं के बच्चों के नाम सारणी सिक्स पॉइंट एक में भरने का प्रयास कीजिए, जैसा कि क्रम संख्या एक से पाँच में उदाहरण देकर दर्शाया गया है। आपने विभिन्न जंतुओं के बच्चों का जनन होते हुए भी देखा होगा। क्या आप बता सकते हैं कि चूजे और इल्ली कैटरपिलर के किस प्रकार जनन जन्म लेते हैं? बिलोटे और पिल्ले का जन्म किस प्रकार होता है? क्या आप सोच सकते हैं कि जनन से पूर्व ये जीव कैसे वैसे ही दिखाई देते हैं जैसे कि वह अब दिखाई देते हैं? आइए इसका पता लगाएं। पौधों की तरह जंतुओं में भी जनन की दो विधियाँ होती हैं। यह विधि है लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन। सबसे महत्वपूर्ण है कि देखो, पौधों की तरह जंतुओं में भी जनन की कितनी विधियाँ होती है? दो। पहली कौन सी है लैंगिक और दूसरा कौन सी है अलैंगिक जनन। अब सारणी में कुछ संतति के नाम दे रखे हैं, जैसे मनुष्य के बच्चे का नाम शिशु है, इसी प्रकार मुर्गी का है जो चूजा हो गया, इसी प्रकार गाय का हो गया बछड़ा हो सकता है, कुत्ते के बच्चे को पिल्ला कहते हैं, बिल्ली के बच्चे को बिलोटा कहते हैं। ठीक है। अब देखो लैंगिक जनन की प्रथम विधि, लैंगिक जनन, जनन की सबसे पहली विधि। देखो कक्षा सेवन्थ में पौधे में जनन, सेवन्थ में जनन के विषय में पढ़ा था। इसे स्मरण करने का प्रयास कीजिए। आपको याद होगा कि लैंगिक जनन करने वाले पौधों में जनन और नर और मादा जननांग भाग होते हैं। क्या आप इन भागों के बारे में नाम बता सकते हैं? जंतुओं में भी जनन नर और मादा में विभिन्न जनन भाग अथवा अंग होते हैं। पौधे की ही तरह जंतु भी नर एवं मादा जनन मादा युग्मक बनाते हैं जो संलयित होकर युग्मनज बनाते हैं। यह युग्मनज विकसित होकर नए शिशु को नया जीवन बनाते हैं। इस प्रकार का जनन जिसमें नर तथा मादा युग्मक का संलयन होता है लैंगिक जनन कहलाता है। तो लैंगिक जनन क्या होगा? ऐसा या इस प्रकार का जनन जिसमें नर तथा मादा युग्म का संलयन होता है लैंगिक जनन कहलाता है। ठीक है। और आइए हम मनुष्य में जनन भागों का पता लगाएं और जनन प्रक्रम का अध्ययन करें। नर जनन अंग। नर जनन अंग क्या होता है? नर जनन अंगों में एक जोड़ा वृषण होता है, दो शुक्र नलिकाएं होती हैं तथा एक शीर्षण लिंग होता है। और वृषण नर युग्मक उत्पन्न करते हैं जिसे शुक्राणु कहते हैं, और वृषण लाखों शुक्राणु उत्पन्न करते हैं। चित्र 6.2 में देखिए जिसमें शुक्राणु का चित्र दिखाया गया है। शुक्राणु यद्यपि बहुत सूक्ष्म होते हैं परंतु प्रत्येक में एक सिरे, एक मध्य भाग और एक पूंछ होती है।
क्या शुक्राणु एक एकल कोशिका जैसी होती है? वास्तव में शुक्राणु में कोशिका का सामान्य संगठन पाया जाता है। देखो ये संरचना है जिसमें अगला भाग सिर है, मध्य भाग मध्य भाग और ये पूंछ। ये अगला भाग किसी अंडाशय को, अंडाशय में अंडाणु को भेदने का कार्य करता है। मध्य भाग में जो आनुवंशिक भाग जीन पाए जाते हैं जो अंडा, अंडाणु से क्रिया करते हैं और ये जो पूंछ वाला भाग है ये इसे गति प्रदान करता है एक जगह से दूसरी जगह पर जाने में, ठीक है। मानव शुक्राणु का हिस्सा चित्र है। और ये देखो नर जननांग का भाग, ये जो भाग है, ये जो नलियाँ है वो शुक्राणु नलियाँ कहलाती है, ये क्या कहलाता है वृषण, और ये जो शीशन कहलाता है, ठीक है। ये मानव नर जननांग का चित्र है। अब देखो मादा जननांग, देखो मादा जननांगों में एक जोड़ी क्या होती है, अंडाशय अंडवाहिनी जिसे डिम्ब वाहिनी भी तथा गर्भाशय होता है। देखो मादा जननांग का चित्र है, जो ये जो भाग है ये क्या कहलाते हैं, अंडाशय दोनों तरफ है, दोनों तरफ ही डिम्ब वाहिनी या अंडवाहिनी पाई जाती है, और ये जो भाग होता है ये, ये भाग गर्भाशय कहलाता है, ठीक है। अब देखो मादा युग्मक उत्पन्न करते हैं जिसे अंडाणु डिम्ब कहते हैं। तो इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि जो मादा द्वारा उत्पन्न जनन भागों का नाम अंडाणु है, जो कहाँ उत्पन्न किया जाता है अंडाशय से, और नर के द्वारा जो शुक्राणु का उत्पन्न होता है कहाँ पे, वृषण द्वारा। अंडाशय से अंडाणु का और वृषण से शुक्राणु का निर्माण होता है। अब देखो मानव जैसे स्त्रियों में प्रति मास दो अंडाशयों में से किसी एक से अंडाणु के एक विकसित अंडाणु या तथा डिम्ब का विमोचन अंडवाहिनी में होता है, और गर्भाशय वह भाग है जहाँ शिशु का विकास होता है। शुक्राणु की तरह अंडाणु भी एक एकल कोशिका बना होता है, शुक्राणु और अंडाणु भी एक एकल कोशिका के। अब ये जो अंडाणु है, अंडाणु का केंद्र भाग है, ये कोशिका झिल्ली हो गया, ये कोशिका द्रव हो गया, और ये केंद्रक भाग। अब देखो निषेचन कैसे होता है नर और मादा जननांगों के मध्य। देखो जनन प्रक्रम का प्रथम पहला चरण शुक्राणु और अंडाणु का संलयन है, और जब शुक्राणु अंडाणु के संपर्क में आते हैं तो इनमें से एक शुक्राणु अंडाणु के साथ संलयित हो जाता है, और शुक्राणु और अंडाणु का यह संलयन क्या है, निषेचन कहलाता है, ठीक है। तो पूछ लेते हैं निषेचन किसे कहते हैं, तो शुक्राणु और अंडाणु का जो संलयन है वो क्या मिलना क्या कहलाता है, निषेचन कहलाता है। अब देखो निषेचन के समय क्या है, शुक्राणु और अंडाणु संलयित होकर एक, एक हो जाते हैं, और निषेचन के परिणाम स्वरूप क्या है, युग्मनज का निर्माण होता है। तो युग्मनज का निर्माण कैसे होता है, जब निषेचन के समय शुक्राणु और अंडाणु संलयित होकर एक हो जाते हैं और निषेचन के परिणाम स्वरूप किसका निर्माण होता है, युग्मनज का। ये देखो निषेचन समय देखो शुक्राणुओं का प्रवेश हो रहा है अंडाणु में, अंडाणु के ये शुक्राणु और ये अंडाणु, ये जो भाग है ये इसका केंद्रक है। अब निषेचन के परिणाम जब एकल से द्वि कोशिका या द्वि केंद्र का निर्माण होता है युग्मनज में। और देखो इसमें क्या आपको जानकारी थी कि एक युग्मनज नई वृष्टि का या प्रारंभ है। निषेचन के प्रक्रम में स्त्री माँ के अंडाणु और नर माता के शुक्राणु पिता के शुक्राणु का संयोजन होता है। अतः नई संतति में कुछ लक्षण अपने माता के तथा कुछ लक्षण अपने पिता के वंशानुगत होते हैं। और अपने भाई तथा बहन को देखिए, यह पहचानने का एक प्रयास कीजिए कि उनमें से कौन सा लक्षण माता से और कौन सा लक्षण पिताजी से प्राप्त हुए हैं। वह निषेचन जो मादा के शरीर के अंदर होता है वो आंतरिक निषेचन कहलाता है। इसके उदाहरण भी है मनुष्य, गाय, कुत्ते, मुर्गी आदि में क्या है, जंतुओं में आंतरिक निषेचन होता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि आंतरिक निषेचन किसे कहते हैं। वह निषेचन जो मादा के शरीर के अंदर होता है तो वो आंतरिक निषेचन, मनुष्य, गाय, कुत्ते, मुर्गी आदि के आंतरिक निषेचन के जानवरों के उदाहरण है।
अब इसके बीच में एक इंपॉर्टेंट दे रखा है, क्या परख नली शिशु क्या है, इस विषय में क्या जानते हैं। तो पहली बुद्धि अध्यापक को एक बार कक्षा में बताया था कि कुछ स्त्रियों की जो अंडवाहिनी है वो क्या अवरुद्ध हो जाती है और ऐसी स्त्रियाँ क्या शिशु उत्पन्न करने में असमर्थ है होती है, क्योंकि निषेचन के लिए शुक्राणु मार्ग अवरुद्ध होने के कारण अंडाणु तक नहीं पहुंच पाते। ऐसी स्थिति में डॉक्टर चिकित्सक ताज़ा अंडाणु एवं शुक्राणु एकत्र करके उचित माध्यम से कुछ अंडों के लिए एक साथ रखते हैं, जिसे आईवीएफ अथवा इन विट्रो निषेचन शरीर के बाहर कृत्रिम निषेचन हो सके। और अगर निषेचन हो जाता है तो, तो युग्मक को लगभग एक सप्ताह तक विकसित किया जाता है और जिसके पश्चात उसे माता के गर्भाशय में स्थापित कर दिया जाता है। माता के गर्भाशय में पूर्ण विकसित हो जाता है तथा शिशु का जन्म सामान्य शिशु की तरह ही होता है। इस तकनीक द्वारा जन्मे शिशु को परख नली शिशु कहते हैं। यह एक मिथ्या नामक है कि कोई शिशु का विकास परख नली में नहीं होता। तो आगे देखो, आपको यह आश्चर्य होगा कि अनेक जंतुओं में निषेचन की क्रिया मादा जंतु के शरीर के बाहर होती है और इन जंतुओं में निषेचन जल में होता है। आइए इनके बारे में किस प्रकार होता है। तो देखो, आप बसंत या वर्षा ऋतु के समय इस किसी तालाब के मंद गति से झरने का भ्रमण कीजिए और जल पर तैरते हुए मेढक के अंडों को ढूंढिए। अंडे में रंग तथा साइज को नोट कीजिए। देखो, वर्षा ऋतु या बसंत ऋतु में मेढक तथा टोड पोखर जहाँ तालाब में मंद गति के बहते हुए झरनों में और जाते हैं। जब नर तथा मादा युग्म एक साथ पानी में आते हैं तथा मादा सैकड़ों अंडे देती है और मुर्गी के अंडे की तरह मेढक के अंडे कवच से ढके नहीं होते तथा एक अपेक्षाकृत बहुत कोमल होते हैं और जेली की एक परत अंडों को एक साथ रखती है और इनकी सुरक्षा करती है। ये जो अंडे दिखाई दे रहे हैं जिसके चारों ओर व्हाइट कलर की जली संरचना दिखाई दे रही है और जो ये मध्य भाग ब्लैक कलर का ये अंडा कहलाता है। तो ये सब क्या मेढक के अंडे। और मादा जैसे ही अंडे देती है नर उस पर शुक्राणु छोड़ देते हैं और प्रत्येक शुक्राणु अपनी पूंछ, अपनी लंबी पूंछ की सहायता से जल में इधर उधर तैरते रहते हैं और शुक्राणु अंड कोशिका के संपर्क में आते हैं और जिसके फलस्वरूप निषेचन होता है। और इस प्रकार का निषेचन जिसमें नर एवं मादा युग्मक का संलयन मादा के शरीर के बाहर होता है वो बाह्य निषेचन कहलाता है। और इसके उदाहरण मछली, स्टार फिश जैसे जलीय प्राणी होते हैं। देखो, बाह्य निषेचन किसे कहते हैं? ऐसा निषेचन जिसमें क्या नर तथा मादा युग्म का संलयन शरीर मादा के शरीर के बाहर होता है बाह्य निषेचन कहलाता है। इसके कुछ उदाहरण मछली और स्टार फिश जलीय प्राणी। अब आगे देखो, भ्रूण का रोपण कैसे होता है। तो निषेचन के परिणाम स्वरूप युग्मक बनता है जो विकसित होकर भ्रूण में परिवर्तित हो जाता है। युग्म लगातार विभाजित होते कोशिकाओं के गोले में बदल जाते हैं। तत्पश्चात कोशिकाएं सामूहिक होने लगती हैं तथा विभिन्न ऊतकों और अंगों में परिवर्तित हो जाती हैं। इस विकसित होती हुई संरचना को भ्रूण कहते हैं और भ्रूण गर्भाशय की दीवार में रोपित होकर विकसित हो जाता है। अब गर्भाशय में पूर्ण भ्रूण का निरंतर विकास होता रहता है और धीरे धीरे विभिन्न शारीरिक अंग जैसे कि हाथ पैर, हाथ पैर, सिर, आँख, कान इत्यादि विकसित हो जाते हैं और भ्रूण की वह अवस्था जिसमें सभी शारीरिक अंगों की पहचान हो सके वो गर्भाशय कहलाता है। जब गर्भ का विकास पूरा हो जाता है तो माँ नवजात शिशु को जन्म देती है। देखो गर्भाशय क्या होता है, वह अवस्था जिसमें सभी शरीर के विभिन्न अंगों की पहचान हो सके वो गर्भ कहलाता है।
देखो निषेचन के समय युग्मज कैसे निर्माण होता है। देखो जब अंडाणु और शुक्राणु का संलयन होता है, जिसे निषेचन के परिणाम स्वरूप क्या है, युग्मज बनता है। और युग्मज फिर क्या है, धीरे धीरे अंडवाहिनी की सहायता से कुछ ही दिनों में इसमें वृद्धि होके होके फिर क्या है, गर्भ का निर्माण या भ्रूण का रोपण हो जाता है किसमें, गर्भाशय में। तो ये देखो कुछ समय लगता है इसमें, सात से लेकर इक्कीस दिन का समय लगता है और भ्रूण का रोपण गर्भाशय की दीवार पे पे होता है। और ये जो संरचना आपको दिखाई दे रही है ये मुख्य रूप से किसकी है, कोशिकाओं का पिंडित आग है जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा, ये रहा यहाँ पे। और ये देखो विकसित होता हुआ जो भ्रूण है क्या है, जो गर्भाशय की भित्ति पे आपको रोपित हुआ या स्थापित होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब देखो ये क्या गर्भाशय में भ्रूण के जो पूरी जिसमें शरीर के सभी अंगों की पहचान हो रही है, तो ये जो क्या कहलाता है, भ्रूण या गर्भ कहलाता है, ठीक है। अब देखो मुर्गी में भी क्या आंतरिक निषेचन होता है, परंतु क्या मनुष्य और गाय की तरह मुर्गी भी बच्चे को जन्म देती है? आप जानते हैं कि मुर्गी बच्चों को जन्म नहीं देती, तब चूजे कैसे जन्म देते हैं? आइए इसका पता लगाएं। निषेचन के फौरन बाद ही युग्मनज लगातार विभाजित होता रहता है और, और अंडवाहिनी के नीचे की ओर बढ़ता रहता है। इसके पर नीचे बढ़ने के साथ साथ इस पर सुरक्षित परत चढ़ जाती है और मुर्गी के अंडे पर दिखाई देने वाला कठोर कवच भी ऐसी ही सुरक्षित परत है। कठोर कवच के पूर्ण रूप से बन जाने के बाद क्या मुर्गी के अंडे का निर्मोचन करती है और मुर्गी के अंडे को चूजे बनाने में लगभग तीन सप्ताह का समय लग जाता है। आपने मुर्गी को ऊष्मायन के लिए अंडों को ऊपर बैठते देखा होगा। क्या आप जानते हैं कि अंडे के अंदर चूजे का विकास इस अवधि में ही होता है? चूजे के पूर्ण रूप से विकसित होने के बाद कवच के प्रस्फुटन के बाद चूजा बाहर आता है और बाहर निषेचन वाले जंतुओं में भ्रूण का विकास मादा के शरीर के बाहर ही होता है। भ्रूण अंडावरण के अंदर विकसित होता रहता है और भ्रूण का विकास पूर्ण होने पर अंडोत्पत्ति होती है। और आपने तालाब अथवा झरने में मेढक के अनेक टैडपोल तैरते हुए देखे होंगे। अब देखो जरायु या अंड प्रजनक जंतु क्या है। हमने जाना है कि कुछ जंतु विकसित शिशु को जन्म देते हैं जबकि कुछ जंतु अंडे देते हैं जो बाद में शिशु को विकसित होते हैं। वह जंतु जो सीधे ही शिशु को जन्म देते हैं वो क्या कहलाते हैं, जरायुज, और वे जो अंडे देते हैं वो क्या कहलाते हैं, अंड प्रजनक जंतु। तो देखो वह जंतु जो सीधे ही शिशु को जन्म देते हैं वो कहलाता है जरायु जंतु, और वे जंतु जो अंडे देते हैं अंड प्रजनक जंतु कहलाते हैं। आगे देखो निम्न क्रियाकलाप की सहायता से हम आप इस बात को और अच्छी प्रकार से समझ सकेंगे कि जरायु और अंडों में विभेद भी कर सकेंगे। मेढक, छिपकली, तितली तथा शलभ, मुर्गी तथा कुएँ अथवा किसी अन्य पक्षी के अंडे का अवलोकन करने का प्रयास कीजिए। क्या आप इन सभी प्राणियों के अंडों का अवलोकन कर पाए हैं जिन अंडों को आपने एकत्र किया है? उनका चित्र भी बनाइए। देखो कुछ जंतुओं में के अंडों का अवलोकन करना सरल है क्योंकि उनकी माँ शरीर के बाहर अंडे देती है, परंतु आप गाय, कुत्ता अथवा बिल्ली के अंडे एकत्र नहीं कर सकते। यह इसलिए है क्योंकि वो अंडे नहीं देते। इनमें माँ पूर्ण विकसित शिशु को ही जन्म देती है। यह जरायु जंतुओं के उदाहरण है। अब क्या आप जरायु एवं अंड प्रजनक जंतुओं के कुछ उदाहरण दे सकते हैं? देखो शिशु से वयस्क, नवजात जंतु प्राणी अथवा अंडे के प्रस्फुटन से निकलने प्राणी तब तक वृद्धि करते रहते हैं जब तक कि वे वयस्क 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 नहीं हो जाते। कुछ जंतुओं ने नवजात जंतु वयस्क से बिल्कुल अलग दिखाई पड़ पाते हैं। मेढक के जीवन चक्र को चित्र छः पॉइंट दस में दर्शाया गया है और मेढक में अंडे से प्रारंभ करके वयस्क बनने की विभिन्न अवस्थाओं चरणों का प्रेक्षण कीजिए। हम तीन स्पष्ट अवस्थाओं अथवा चरणों को देख पाते हैं। अंडा, टेडपोल, लार्वा, वयस्क। क्या टेडपोल वयस्क मेढक से भिन्न दिखाई नहीं देता? क्या आप सोच सकते हैं कि किसी दिन एक टेडपोल वयस्क मेढक बन जाएगा? तो देखो प्रथम तीन चरण होता है। देखो अंडा, टेडपोल, लार्वा अवस्था और वयस्क, ये मेढक के तीन चरण होते हैं। अब देखो टेडपोल रूपांतरित होकर वयस्क में बदल जाते हैं जो छलांग लगा सकता है और तैर सकता है। कुछ विशेष परिवर्तनों के साथ टेडपोल का वयस्क में जो रूपांतरण है वो क्या कहलाता है? कायांतरण कहलाता है। तो देखो कायांतरण को क्या है, कुछ विशेष परिवर्तनों के साथ क्या है, टेडपोल का क्या है, वयस्क में जो रूपांतरण है वो कायांतरण कहलाता है। ठीक है, अब देखो जैसे जैसे हम क्या है बड़े होते जाते हैं, हम हम शरीर के किस प्रकार के परिवर्तन देखते हैं। क्या आप सोच सकते हैं कि हमारा भी कायांतरण होता है? मनुष्य में जन्म के समय से ही नवजात शिशु में वयस्क समान शरीर अंग मौजूद होते हैं। अब देखो ये रहा आपका मुख्य रूप से मेढक के जीवन चक्र। देखो सबसे पहले जो ये यहाँ पे जो मादा अंडा देती है और इसके ऊपर जो शुक्राणु है नर के द्वारा डाले जाते हैं और फिर धीरे धीरे यही अंडाणु जब युग्मज और फिर क्या है प्रारंभिक अवस्था में आते हैं जिसके आकार संरचना से मछली के समान दिखाई देती है और इनके पीछे ये पूंछ भी होती है। धीरे धीरे इसमें परिवर्तन होता है, इसका शरीर अंग में इसके पैर और इसका जो मुख वाला भाग है अलग दिखाई देने लगता है। ये अवस्था क्या कहलाती है? प्रारंभिक और बाद वाली टेडपोल अवस्था। और इसी टेडपोल से फिर क्या जो वयस्क जैसा मेढक है वास्तविक रूप से दिखाई देता है उसी संरचना में दिखाई देने लगता है। ठीक है, अब देखो दूसरा जो जनन था उसमें जो विधि थी अलैंगिक जनन। इसमें क्या है, जब तक हमने जनन प्रक्रम का अध्ययन उन जंतुओं में पढ़ा है जिससे हम परिचित हैं, परंतु अत्यंत छोटे जंतु जैसे कि हाइड्रा एवं सूक्ष्मदर्शी जंतु जैसे कि अमीबा में जनन किस प्रकार होता है, क्या आप उनके प्रजनन करने के ढंग के विषय में सोच विषय में जानते हैं? आइए इसका पता लगाएं। देखो ये हाइड्रा, हाइड्रा में क्या है मुकुलन धना, मुकुलन क्या होती है, शरीर के एक भाग से क्या है एक संरचना जैसे बाहर निकलती है और धीरे धीरे वो उसी के समान दिखाई देती है और फिर इसी भाग से क्या है अलग हो जाती है। तो ये हाइड्रा में जो मुकुलन के द्वारा जनन होता है वो एक तरह का अलैंगिक जनन का उदाहरण है जिसमें उसी के समान नई संतति उत्पन्न होती है। तो देखो प्रत्येक हाइड्रा में एक या एक से अधिक उभार दिखाई दे सकते हैं और यह उभार विकसित होकर नए जीव है और जिसे मुकुलन कहते हैं। स्मरण कीजिए कि यीस्ट में भी मुकुलन दिखाई देते हैं और हाइड्रा में भी एक एकल जनन से निकलने वाले उदर से नए जीव का विकास होता है और इस प्रकार के जनन को जिसमें केवल एक ही जनन नए जीव को जन्म देते हैं उसे क्या कहते हैं, अलैंगिक जनन कहते हैं। तो इसका परिभाषा अलैंगिक हो जाएगी। इस प्रकार का जनन जिसमें केवल एक ही जनन नए जीव को जन्म देता है उसे क्या कहते हैं, अलैंगिक जनन कहते हैं। ठीक है, अब आके देखो हाइड्रा में मुकुलन से नया जीव विकसित होता है, इसलिए इस प्रकार के जनन को हम क्या कहते हैं, मुकुलन कहते हैं। देखो हाइड्रा में क्या है, मुकुलन से नया जीव विकसित होता है और इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, इस प्रकार के जनन को मुकुलन कहते हैं।
अब देखो अलैंगिक जनन की एक अन्य विधि अमीबा में भी दिखाई देती है और यह देखकर कैसे होता है तो इसके बारे में देखो। आप अमीबा की संरचना के विषय में पढ़ चुके हैं, आपको स्मरण होगा कि अमीबा एक कोशिकीय जीव है। इसमें क्या है, केंद्र के दो भागों में विभाजित से नई जीव जनन क्रिया होती है और इसके बाद कोशिका भी दो भागों में कोशिकाओं में बढ़ जाती है, जिसके परिणाम से प्रत्येक भाग में केंद्रक होता है और परिणाम स्वरूप एक जनक से दो अमीबा बनते हैं। इस प्रकार के अलैंगिक जनन को जिसमें जीव विभाजित होकर दो संतति उत्पन्न करता है उसे द्विखंडन कहते हैं। देखो द्विखंडन क्या होता है, अलैंगिक जनन को जिसमें जीव विभाजित होकर दो संतति उत्पन्न करते हैं वो क्या कहलाते हैं, द्विखंडन कहलाते हैं। अब देखो मुकुलन और द्विखंडन के अतिरिक्त कुछ अन्य विधियाँ भी है जिसमें क्या है, एकल कोशिका संतति जीवों को संतति जीवों को उत्पन्न करते हैं। ठीक है, अब देखो इसकी संरचना देखो, अमीबा में द्विखंडन की विधि किस प्रकार होती है। देखो पहले जो एक, एक कोशिका जीव अमीबा है, इसमें क्या होता है, दो एक से दो केंद्रों का निर्माण होता है। अब दो केंद्रों में विभाजित होने के बाद क्या है, इनकी कोशिका झिल्ली है उसके बीच में क्या है, दोनों के विभाजन होता है और एक कोशिका से ये जो एक अमीबा से दो अमीबा या दो संतति का निर्माण होता है और ये विधि क्या कहलाता है, अमीबा में द्विखंडन कहलाता है। अब इसके अलावा देखो एक डोली की कहानी क्लोन द्वारा क्या है, दो जिसमें क्या है, फिन डॉर्सेट भेड़ और स्कॉटिश ब्लैक फेस वाली ईव है, इसका दोनों के बीच में जनन के द्वारा क्या है, डॉली का निर्माण होया, कैसे हुआ। तो देखो किसी समरूप कोशिका या किसी अन्य जीवित भाग अथवा संपूर्ण जीव को कृत्रिम रूप से उत्पन्न करने की जो प्रक्रिया है वो क्लोनिंग कहलाती है। अब देखो क्लोनिंग क्या है, किसी समरूप कोशिका या अन्य जीव द्वारा संपूर्ण जीव को कृत्रिम रूप से उत्पन्न करने की जो प्रक्रिया होती है उसे क्या कहते हैं, क्लोनिंग कहते हैं। देखो किसी जंतु की सफलतापूर्वक क्लोनिंग सर्वप्रथम इयान विलियम इयान विलमट और उनके सहयोगी ने एडिनबर्ग स्कॉटलैंड के रोजलिन इंस्टीट्यूट में की और उन्होंने एक पेड़ को क्लोनिंग किया जिसका नाम उसने क्या रखा है, डॉली। तो क्लोनिंग की गई पेड़ का नाम भी है, क्या है उसका नाम, डॉली पेड़। अब देखो डॉली का जन्म क्या हुआ, पाँच जुलाई उन्नीस सौ छियानवे को हुआ था और यह क्लोन किया गया पहला स्तनधारी था। अब देखो डॉली, देखो डॉली को क्लोनिंग करते समय क्या फिन डॉर्सेट नामक मादा भेड़ की स्तन ग्रंथि से एक कोशिका एकत्रित की गई। जो ये फिन डॉर्सेट जो फीमेल थी उसकी जो कोशिका से क्या है, मुख्य रूप से स्तन ग्रंथियों को दुग्ध ग्रंथियों में से एक कोशिका को लिया गया और उसी प्रकार स्टारिश स्टा स्कॉटिश ब्लैक फेस ईव के एक अंड कोशिका को एकत्रित किया गया और दूसरी जो स्कॉटिश एंड ब्लैक फेस थी उससे क्या लिया गया, मुख्य अंड कोशिका को लिया और अंड कोशिका से केंद्र को हटा दिया गया और तत्पश्चात क्या फिन डॉर्सेट भेड़ की स्तन ग्रंथि से ली गई कोशिका के केंद्र को स्कॉटिश ब्लैक फेस ईव के केंद्र विहीन अंड कोशिका में स्थापित किया गया और इस प्रकार क्या है, उत्पन्न अंड कोशिका को ब्लैक फेस ईव में रोपित किया गया और फिर इसको किसमें किया गया, ब्लैक फेस ईव इसमें किया गया। देखो इसी की अंड कोशिका ली गई, उसमें से केंद्र को हटा दिया गया, इससे जो स्तनधारी की कोशिका ली उसमें से जो केंद्र था वो उस अंड कोशिका के अंदर स्थापित कर दिया और फिर उसको किसमें रोपित कर दिया, ब्लैक फेस ईव। अब देखो अंड कोशिका का विकास एवं परिवर्तन सामान्य रूप से हुआ, अंततः डॉली का जन्म हुआ और यह स्कॉटिश ब्लैक फेस ईव ने डॉली को जन्म दिया, परंतु जो डॉली फिन डॉर्सेट भेड़ के समरूप थी अब वो किसके समान थी, इसके समान, और केंद्र लिया गया था। और क्योंकि स्कॉटिश ब्लैक फेस ईव के केंद्र को अंड कोशिका से हटा दिया गया था, अंततः डॉली का जो स्कॉटिश ब्लैक फेस ईव का कोई भी लक्षण परिलक्षित नहीं हुआ था और डॉली एक फिन डॉर्सेट भेड़ की स्वस्थ क्लोन थी, जिनसे प्राकृतिक लैंगिक जनन द्वारा अलैंगिक संततियों को जन्म दिया। दुर्गा से दुर्भाग्यवंश दुर्भाग्य से फेफड़े के रोग के कारण चौदह फरवरी 2003 को क्या है, डोली की मृत्यु हो गई। अब डोली के बाद स्तनधारियों के क्लोन के अनेक प्रयास किए गए, परंतु बहुत तो जन्म से पहले ही मर गए और कुछ ही जन्म के बाद मृत्यु हो गई। क्लोन करने वाले जंतुओं में अक्सर जन्म के पश्चात अनेक विकृतियाँ होती हैं। अब देखो इस चैप्टर से हमने क्या सिखाया था, जंतु में जो दो विधियाँ होती है प्रजनन की, पहली है लैंगिक, दूसरी अलैंगिक। अब देखो नर जनन एवं मादा युग्मक के संलयन द्वारा जनन को क्या कहते हैं, लैंगिक जनन। और अंडाशय, अंडवाहिनी और गर्भाशय मादा जनन अंग है और नर जनन अंगों के नाम वृषण, शुक्राणु नली और शुक्राणु शिशन है। मादा अंडाशय मादा युग्मक उत्पन्न करते हैं जिसे अंडाणु अथवा अंडवाहिनी अंडकोशिका कहते हैं, और वृषण नर युग्मक उत्पन्न करते हैं जिसे शुक्राणु कहते हैं। अब देखो अंडाणु एवं शुक्राणु का संलयन निषेचन कहलाता है और निषेचन अंडाणु अंड युग्मनज कहलाता है, निषेचित अंडा युग्मनज कहलाता है। उसके बाद देखो मादा के शरीर के अंदर होने वाले निषेचन को आंतरिक निषेचन कहते हैं और एक मनुष्य एवं अन्य जंतुओं जैसे कि मुर्गी, गाय, कुत्ते इत्यादि में होता है। और वह निषेचन जो मादा के शरीर बाहर होता है बाह्य निषेचन कहलाता है। और मेढक, मछली, स्टार फिश इसी के उदाहरण है। अब देखो युग्मनज में अनेक विभाजन होते हैं और भ्रूण बनता है। भ्रूण गर्भाशय की दीवार से स्थापित होता है तथा इसकी वृद्धि एवं परिवर्धन होता है। भ्रूण की वह अवस्था जिसके उसके सभी शारीरिक भाग विकसित होकर पहचान योग्य हो जाते हैं तो उसे गर्भाशय कहते हैं। मनुष्य गर्भाशय, गाय एवं कुत्ते जैसे जंतु जो शिशु को जन्म देते हैं उन्हें जरायु जंतु कहते हैं। मुर्गी, मेढक, छिपकली, तितली जैसे जंतु जो अंडे देते हैं अनप्रजक जंतु कहलाते हैं। लार्वा का कुछ अग्र परिवर्तन वाला वयस्क जंतु में बदलने की प्रक्रिया कायांतरण कहलाती है। और जंतु का वह प्रकार जिसमें केवल एक ही जीव भाग लेता है अलैंगिक जनन कहलाता है। हाइड्रा में मुकुलन द्वारा नए जीव का विकास होता है, इस प्रकार के अलैंगिक जनन को मुकुलन कहते हैं। अमीबा स्वयं दो भागों में विभाजित होकर संतति उत्पन्न करता है, इस प्रकार के अलैंगिक जनन को द्विखंडन कहते हैं। आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।